हाय एवरीवन, वेल ये हमने सीरीज शुरू करी है आपके लिए। आप इमेजिन करिए कि फर्स्ट मार्च को आपका लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड था, जैसे कि मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था। फर्स्ट मार्च को अगर लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड था, पंद्रह दिन बाद आपको ओवुलेशन हुआ, उन दिनों आपने अपने पार्टनर के साथ रहे आप और आप प्रेग्नेंट हो गए। तो आपके हिसाब से फर्स्ट अप्रैल को सिर्फ दो हफ्ते हुए होंगे, लेकिन डॉक्टर कहते हैं नहीं भाई चार हफ्ते हो गए, सोनोग्राफी में चार हफ्ते दिखा रहे हैं। इसी तरह से फर्स्ट मई को हमारे हिसाब से, डॉक्टर्स के हिसाब से फर्स्ट मार्च से फर्स्ट मई तक आपको दो महीने हो गए, यानी कि सोनोग्राफी में बच्चा आठ हफ्ते का दिखेगा। लेकिन आपको लगेगा आठ हफ्ते कैसे, दो महीने कब हुए? तो इसको तो अपन डिस्कस कर चुके हैं, let us not discuss that, okay. अब हम आते हैं 3rd month में, यानी कि आठ हफ्ते खत्म, नवा हफ्ता शुरू हो गया। 3rd month यानी कि नवे हफ्ते से लेकर बारहवें हफ्ते के एंड तक, क्योंकि तेरहवें हफ्ते में आपका चौथा लग जाएगा, जो कि आपकी डेट से करीब एक हफ्ते पहले होगा, क्योंकि हर महीना एग्जैक्टली चार हफ्ते नहीं होता, करीब चार साढ़े चार हफ्ते का होता है। तो हफ्तों में अगर गिने तो नौ हफ्ते होते ही आपका तीसरा महीना शुरू हो गया। अब इस समय क्या होगा? इस समय आपका बच्चा करीब करीब दो से तीन सेंटीमीटर, साढ़े तीन चार सेंटीमीटर तक पहुंच गया है, ठीक है। तो साढ़े तीन चार सेंटीमीटर, मैक्सिमम पाँच सेंटीमीटर, यानी कि ये समझ लो दो ढाई इंच का बच्चा हो चुका है। अब उस बच्चे में क्या-क्या आएगा, उसमें धीरे-धीरे नब्बे हफ्ते से लेके बारहवें हफ्ते तक चेंजेस आने शुरू होंगे। उसके अंदर एक इंसान का कैरेक्टर डेवलप होगा। जब आपकी डॉक्टर आपका एंटी स्कैन करेंगी, एंटी स्कैन यानी कि न्यूकल थिकनिंग स्कैन, जो कि होता है ग्यारहवें हफ्ते से चौदहवें हफ्ते तक, ग्यारह से चौदह हफ्ते के बीच में एंटी स्कैन करते हैं। तो अगर आप बारह तेरह हफ्ते के आसपास जाएंगी ना, तो आपको बोलना, डॉक्टर को बोलना कि आपको दिखाएंगे बच्चा, आपको लगेगा छोटा सा एक ह्यूमन का बच्चा, यानी कि आदमी का बच्चा, उसके हाथ पैर हिल रहे हैं, उसकी नाक दिख रही है, उसकी आंखें दिख रही हैं, मैग्नीफाई करके उसको जूम करके देखेंगे तो पूरा आदमी जैसा दिखेगा, ठीक है। तो बच्चे में बारहवें हफ्ते तक वो सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आ जाते हैं जो कि एक आदमी के होते हैं। शुरू में तो बिल्कुल टैडपोल जैसा दिखता है। शुरू में जब आठवें हफ्ते में या सातवें हफ्ते में करते हैं तो छोटा सा एक ये समझ लो बिंदु जैसा एक दिखता है और डॉक्टर बोलते हैं ये बच्चा है, आपको समझ में नहीं आता कहाँ है बच्चा, कुछ नहीं दिखता, ठीक है। अब इस बच्चे में छोटे-छोटे नाखून भी आ रहे हैं, छोटी-छोटी उंगलियां आ रही हैं, छोटे-छोटे हाथ, दोनों ऊपर, ऊपर वाला हाथ, नीचे वाला हाथ, फोर आर्म और अपर आर्म दोनों डेवलप हो रहे हैं। इसी तरह से पैर, ऊपर वाला पैर, घुटनों के नीचे वाला पैर, उसके छोटे पैर ऐसे ऐसे हिल रहे हैं, आप उसके छोटे-छोटे तलुए भी देख सकते हैं, और इवन पैरों की उंगलियां जिसको कि हम टोज कहते हैं वो भी हल-, हल्के हल्के हिलती हुई देख सकते हैं। तो इस बच्चे में वो पूरे आदमी वाले कैरेक्टरिस्टिक्स आ गए जिसको कि देख के हम बोल सकते हैं कि आदमी का बच्चा है, ठीक है। साथ में आईज बड़ी हो रही हैं, आई बॉल्स बन रही हैं, मैंने बताया नाखून बन रहे हैं, उसके छोटे-छोटे कान भी डेवलप हो रहे हैं। कान यानी कि जो ईयर के लोब्स होते हैं ऊपर पिन्ना, ये भी डेवलप हो रहा है, जो कि अगर बहुत ज़्यादा बड़ी मशीन है और मैग्नीफाई करके डॉक्टर दिखाएं तो आप देख सकते हैं। अब एंटी स्कैन क्यों करते हैं? एंटी स्कैन बारहवें हफ्ते में, तेरहवें हफ्ते में करते हैं क्योंकि डाउन सिंड्रोम से बच्चे को बेसिकली हम चेक करते हैं कि बच्चे में डाउन सिंड्रोम तो नहीं है, क्योंकि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है बच्चे की नेक की स्वेलिंग, यानी कि जो पीछे की न्यूकल थिकनिंग है, जो कि इडीमा होता है नेक और सबक्यूटेनियस टिश्यू का, उसको हम मेजर करते हैं और उसका क्राइटेरिया 2.5 मिलीमीटर से उसको कम होना चाहिए। 2.3, 2.5 अलग अलग क्राइटेरिया है, बट मैक्सिमम 2.5 से ऊपर नहीं होना चाहिए। साथ ही में बच्चे की क्योंकि नाक भी बननी शुरू हो गई है, तो ये जो नेजल बोन होती है इसको हम मेजर करते हैं। मेजर नहीं करते, इसको हम देखते हैं कि दिख रही है कि नहीं। तो कई बार मेरे पास कंसल्टेशन आते हैं प्राइवेट के, मैडम सोनोग्राफी में डॉक्टर कह रहे हैं कि बच्चे की नाक की हड्डी दिख नहीं रही है, यानी कि वो ऑसिफाई नहीं हुई है। ऑसिफिकेशन यानी कि किसी भी हड्डी को दिखने के लिए सोनोग्राफी में या एक्सरे में उसका ऑसिफिकेशन जरूरी है, उसके अंदर कैल्शियम डिपॉजिशन जरूरी है। तो जब तक वो कैल्शियम डिपॉजिट नहीं होगा, जब तक वो बोन ऑसिफाई नहीं होगी, तब तक वो सोनोग्राफी में या एक्सरे में वाइट नहीं दिखेगी। तो जब ये नहीं दिखती है, यानी कि ऑसिफाई नहीं हुई है और डॉक्टर बोलते हैं ये एब्सेंट है या फिर नहीं दिख रही है, तो कहीं ना कहीं डाउन सिंड्रोम का शक पैदा होता है। तो उस समय आपका डबल मार्कर, ट्रिपल मार्कर या क्वाड्रुपल मार्कर आपको सजेस्ट किया जाता है, डिपेंडिंग कि उस समय आप कितने हफ्ते पे हैं, बारहवें हफ्ते में हैं, तेरहवें हफ्ते में हैं, क्योंकि क्वाड्रुपल और ट्रिपल मार्कर होते हैं सोलह हफ्ते के बाद, डबल मार्कर होता है बारह हफ्ते से पहले। तो it all depends उस समय आपकी क्या फाइंडिंग है, आपकी एज क्या है और आ, साथ में आपकी न्यूकल थिकनिंग जो एंटी स्कैन है उसकी थिकनिंग कितनी है। तो ये कुछ पैरामीटर्स हैं जो कि थर्ड ट्राइमेस्टर में करते हैं। बच्चे के अंदर की चेंजेस बता दिए, आपके अंदर चेंजेस वही रहने वाले हैं जो कि फर्स्ट और सेकंड में है, थोड़े से और बढ़ सकते हैं, थोड़ी वॉमिटिंग बढ़ सकती है क्योंकि आपका जो हार्मोन है एच सी जी हार्मोन वो थोड़ा सा और बढ़ा हुआ है। हालांकि अब वो धीरे धीरे एक प्लेटो लेवल पे आ जाता है। आठवें हफ्ते के बाद करीब करीब जो एच सी जी हार्मोन है वो करीब करीब नीचे जाने लगता है और आपकी वॉमिटिंग थोड़ी कम होने लगती है। आपको बार बार जो यूरिन लग रही थी वो अभी भी रहेगी, क्योंकि अभी भी बच्चादानी पेल्विस के अंदर है, हड्डी के अंदर है, अभी वो पेट के अंदर नहीं आई है। तो जब वो पेट में आएगी तब आपका पेट दिखेगा। तो जो पतली लेडीज़ हैं उनको लगता ही नहीं तीन महीने तक कि वो प्रेग्नेंट है, चौथे पाँचवें महीने से उनका हल्का सा पेट बाहर आता है। तो इस महीने में भी आपको थकान लगेगी, आपकी ब्रेस्ट के अंदर जो मैंने चेंजेस बताए थे, छोटे छोटे ट्यूबरकल्स आ जाते हैं, जो आपकी निप्पल के चारों तरफ का एरिया होता है एरियोला, उसके अंदर ब्लैकिश जो है वो एरिया थोड़ा बढ़ जाता है, उसके अंदर छोटे छोटे मॉन्टगोमेरी ट्यूबरकल्स आ जाते हैं जो कि निप्पल के बेसिकली जो डक्ट्स होती हैं।